हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम, जय श्री गणेशाय नमः। गणेश चतुर्थी के आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। सितंबर महीने में आपका भाग्य लेकर आ रहे हैं गणपति बप्पा। जी हाँ दोस्तों, गणपति जी की क्या महिमा है और उन्होंने आपके भाग्य को लेकर आपसे क्या कुछ वो कहना चाहते हैं, क्या कुछ संकेत है सितंबर महीने में आपके भाग्य को लेकर, ये आज हम आपको बताएंगे। बहुत स्पेशल वीडियो है, बहुत ही अट्रैक्टिव टॉपिक है, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट सेक्शन में जय माता दी जरूर लिखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिएगा, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। शुरुआत करते हैं। स्क्रीन पर देखिए आपको दो गणपति बप्पा की मूर्तियां दिख रही होगी, फर्स्ट और सेकंड। दो मूर्तियों हैं, फर्स्ट पिल सेकंड पिल, दोनों में से कोई एक पिल चूज कर लीजिए। उसके बाद हम देखेंगे गणपति बप्पा आपके लिए क्या कुछ लेकर आए हैं सितंबर के महीने में, क्या कुछ कहना चाहते हैं आपसे, और कुछ खास उपाय जो आपको गणपति बप्पा के लिए करने चाहिए, वो खास उपाय जो आपके बहुत काम आने वाले हैं, ये आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो चलिए जल्दी से पिल वन और पिल टू में से कोई एक पिल चूज़ कर लीजिए, फिर देखते हैं यूनिवर्स की तरफ से आपको क्या संकेत मिल रहे हैं, क्या कह रहा है आपका भाग्य और सितंबर का महीना आपके लिए कैसा रहने वाला है। दोस्तों पिल नंबर वन की अगर हम बात करें, अगर आपने पिल वन चूज़ करा है, देख लेते हैं सितंबर का महीना आपके लिए कैसा रहेगा और गणेश जी क्या कुछ आपके लिए लेकर आए हैं। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि जो सितंबर का महीना है काफ़ी कुछ अच्छा रहने वाला है, कुछ उपलब्धियां आपको मिलने वाली, अवसर मिलने वाले हैं। संघर्ष का जो समय था वो समाप्त तो होने वाला है, धीरे धीरे उपलब्धियां आपको हासिल होने वाली हैं। स्माइलिंग फेस रखें, बस अपने चेहरे पर हमेशा स्माइल रखें, चाहे कितनी ही प्रॉब्लम्स हो। गुस्से को थोड़ा शांत करने की कोशिश करें, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि हमारे साथ अगर कुछ अच्छा होने भी वाला होता है, लेकिन बात-बात पर चिड़चिड़ होना, बात-बात पर बिगड़ जाना, गुस्सा करना, ये चीज़ें हमारे जीवन में अगर कुछ अच्छा होता होगा तो वो भी नहीं होने देती है। यानी कि हमारी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है दोस्तों जो हम खुद आगे होकर बिगाड़ देते हैं, इसलिए हमें समझने की ज़रूरत है। लाइफ को अच्छे से समझिए, जितना आप पॉजिटिव रहेंगे उतना आपके जीवन में पॉजिटिव होगा, जितना आप नेगेटिव होंगे उतना आपकी लाइफ में नेगेटिव चीज़ें होती रहेगी। तो लाइफ को अच्छे से एंजॉय करें, अच्छे से रहिए। इतना और समझ लीजिए कि हमारे जीवन में जो भी घटनाएं घटित होती है, जो भी चीज़ें हमारे साथ क्रिएट होती, कहीं ना कहीं उनका कुछ तो संबंध हमारी लाइफ से होता है। अगर बुरा हो रहा है तो वो भी हमें सीख देकर जा रहा है, और अच्छा हो रहा है तो उससे भी हमें कहीं ना कहीं अनुभव लेना है। तो हर चीज़ से अनुभव लेना है, सारी चीज़ें हमें सिखा करके जाती है। एक बात का और ध्यान रखें दोस्तों कि हमेशा अपनी लाइफ में अगर कुछ अच्छा हो रहा है, बुरा हो रहा है, एक्स वाई जेड जो भी है, उसके लिए किसी को ब्लेम ना करें, क्योंकि बार-बार दूसरों को ब्लेम करना, कंपैरिजन्स करना, ये चीज़ें आपकी लाइफ में थोड़ी गलत हो रही है, लेकिन सितंबर के महीने में काफ़ी कुछ डाउट्स हैं आपके जो क्लियर होने वाले हैं, कुछ कन्फ्यूज़न्स हैं आपके दिमाग में जो कि सब कुछ आपको व्यवस्थित दिखाई देंगे। हमेशा आपके दिमाग में देखिए दो रास्ते चलते हैं, इधर जाऊँ या उधर जाऊँ। इतना ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं कि आपको समझ में नहीं आता है कि आखिर चल क्या रहा है, सही क्या है आपके लिए, आपके जीवन का गोल क्या है। आपको ये समझ में नहीं आता है कि मैं क्या करूँ जिससे मेरी लाइफ एक बेस्ट राह पर चल पड़े, एक सही रास्ता मुझे मिल सके। बस ये कन्फ्यूज़न है आपके जीवन में जो आपको कुछ भी करने के लिए प्रेरित नहीं कर रहा है, क्योंकि कन्फ्यूज़न ही इतना है, आप करेंगे भी तो क्या करेंगे। तो करना कुछ नहीं है, गणेश जी के कुछ उपाय हैं जो हम आपको बता रहे हैं, जो आपका कंफ्यूज माइंड है, बेचैनी है, डर है, टेंशन से, वो सब कुछ दूर कर देगा। तो करना क्या है दोस्तों, आपको गणेश जी यानी गणेश चतुर्थी के दिन भगवान गणेश का शुद्ध जल से अभिषेक करना है। ओम गणपतये नमः मंत्र का जाप करते हुए आपको गणपति जी का अभिषेक करना और जो भी कामना हो मन में बोलते जाना। उस दिन अगर आपके आसपास कहीं पर हाथी मौजूद हो तो हाथी को या तो आप केले खिलाते तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो मोदक खिला दीजिए, मोतीचूर के लड्डू खिला दीजिए। इन चीज़ों का आप विशेष ध्यान रखिएगा। गरीबों में लड्डू बांट सकते हैं आप मोतीचूर के, इससे भी आपके माइंड के कन्फ्यूज़न काफ़ी दूर होंगे, एक पॉजिटिव एनर्जी आपको मिलेगी। साथ ही अगर कोई ज़रूरतमंद है, उसे किसी चीज़ की ज़रूरत है तो आप उसकी कल मदद कर सकते हैं, किसी को कपड़े दिला सकते हैं या खाने पीने से रिलेटेड कोई चीज़ दिला सकते हैं, ओढ़ने पहनने की कोई चीज़ दिला सकते हैं। तो ये चीज़ें आप अगर कल के दिन एक बार करके देखिएगा, आपको काफ़ी रिलैक्स फील होगा। जितना अपना सामर्थ्य हो उस अनुसार आप करिएगा। इसके साथ ही एक चीज़ और ध्यान रखिए अपने जीवन के साथ दोस्तों, कि जब भी हमारे जीवन में हम किसी अजनबी से कोई बात कर रहे हैं तो इतना फ्रेंडली मत होइए कि हम अपने अपने घर के जितनी भी सार्वजनिक बातें उससे सारी शेयर कर दें। Tarot कार्ड बता रहे हैं कि आपके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ है, कुछ लोगों के साथ अपने घर की बातें आपने शेयर करी उन और उन लोगों ने उन बातों का बखान सब दूर कर दिया और अब जाके जब वो बातें किसी थर्ड पर्सन के मुंह से आपको सुनाई देती है तो काफ़ी तकलीफ़ होती है। इसलिए हमेशा ध्यान रखें, ऐसी बातें कभी किसी के सामने ना करें जिससे कि आपके घर वालों को प्रॉब्लम क्रिएट हो, आपको प्रॉब्लम क्रिएट हो, आपकी मानसिक शांति भंग हो। किसी से भी बात करें तो थोड़ा तोल मोल कर करें, सोच समझ कर करें, किसी से ज़्यादा रिलेशन बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। अगर उस व्यक्ति को आप ज़्यादा जानते नहीं हैं, पहचानते नहीं, पहले किसी का व्यवहार जान ले, परख ले। सितंबर का महीना बहुत अच्छा रहने वाला है, बस थोड़ा सा पॉजिटिव रहे, ईमानदार रहे और दान करते रहें। सेकंड नंबर पिल की अगर हम बात करें दोस्तों, अगर आपने सेकंड नंबर पिल चूज़ करा है तो देख लेते हैं Tarot कार्ड आपके लिए क्या कह रहे हैं। सितंबर का महीना, जी हाँ दोस्तों, बड़ा ही दान पुण्य का महीना है आपके लिए, बहुत धार्मिक महीना है ये, काफ़ी कुछ धर्म के प्रति आपकी आस्था बढ़ने वाली है, आप पूरी तरह से मस्त मग्न होने वाले हैं।
गणपति बप्पा आपका पूरी तरह से सहयोग करने वाले हैं। गणपति बप्पा का आशीर्वाद आपको मिलने वाला है। बहुत अच्छा समय है, बस इस समय का सदुपयोग करने की ज़रूरत है। इसके साथ ही एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, हमारे जीवन में जितनी तकलीफ़ें आती है, संकट मोचन हमेशा हमारे साथ है। गणपति जी का तो आशीर्वाद आपको मिला, लेकिन आपके ऊपर एक जो सबसे बड़ी कृपा हमें बनती हुई दिखाई दे रही है वो संकट मोचन हनुमान नाष्टक की है, जो कहीं ना कहीं आपके ऊपर कृपा बनाए हुए। तो इनका एक पार्ट है जो आप मंगलवार शनिवार को जरूर करें, बजरंग बाण और संकट मोचन हनुमान अष्टक बाण, यह आप हर मंगलवार शनिवार को करें, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। और गणेश चतुर्थी के दिन, गणेश चतुर्थी के दिन किसी भी गरीब व्यक्ति को आप कुछ खाने पीने का सामान दे सकते हैं या कुछ जो उनकी ज़रूरत है वो पूरी कर सकते हैं। पैसा नहीं देना है, हाँ जो ज़रूरत है वो आप उनकी पूरी कर दीजिए। या किसी जानवर पशु पक्षी को कुछ खिला सकते हैं। घाती हो घर के आसपास तो वहाँ मोदक खिला सकते हैं, उन्हें केले खिला सकते हैं। तो ये चीज़ें हैं जिनका आपको विशेष ध्यान रखना है। साथ ही एक चीज़ और है दोस्तों कि सितंबर महीने में जो भी उपलब्धियाँ आपके हाथ लगने वाली हैं, जो भी आइडियाज़ आपके माइंड में क्रिएट होने वाले हैं, आपके इनकम स्रोत जो बढ़ने वाले हैं, उसे ज़्यादा आपको सोचने में समय को बर्बाद नहीं करना, तुरंत उस उपलब्धि पर आपको वर्क करना है। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, हमारे जीवन में देखिए हमारे जो माँ बाप होते हैं वो हमारे लिए सब कुछ होते हैं। पेरेंट्स सबसे पहले, चाहे आप कितना ही मंदिर चले जाए, चाहे आप कितनी ही पूजा पाठ कर ले, चाहे आप नंगे पैर चले जाए, कुछ भी कर ले, लेकिन अगर आप अपने घर के बड़े बुजुर्गों का सम्मान नहीं करते हैं, उनका ध्यान नहीं रखते हैं, तो ये सब कोई काम का नहीं है। इसलिए सबसे पहले पहला दर्जा माँ का, दूसरा दर्जा पिताजी का और तीसरा दर्जा मंदिर, तो भगवान का, यानी कि तो पहला दर्जा जो माँ का है, माँ आपके घर में खुश होनी चाहिए, माँ को कोई टेंशन नहीं होना चाहिए, आपकी वजह से माँ को कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। ये चीज़ें जब तक आप समझेंगे नहीं तब तक आपका मंदिर में जाना, दान पुण्य करना कोई काम का नहीं। आपके घर में अपनी माँ बहुत, देखिए मैं आपका नहीं कह रही हूँ, लेकिन बहुत सी जगह ऐसा होता है कि घर में तो उनकी माता जी को वो खाना नहीं दे रहे हैं, वृद्धाश्रम उनको जाना पड़ रहा है और फिर वो वृद्धाश्रम जा कर के अपने बर्थडे पर मिठाई बांट रहे हैं। तो किस काम की ये मिठाई? कोई लेना देना नहीं है ऐसे डोनेशन से, ना ही ऐसी अच्छाई से, ना ही ऐसे सत्कर्म से कोई मतलब है। क्योंकि जब तक आपके घर की माता, जब तक आपके घर की पेरेंट्स खुश नहीं होंगे, उनके माथे का टेंशन आपको दूर करना है सबसे पहले। उनका टेंशन सिर्फ आप ही को लेकर रहता है। आप अपने जीवन में क्या करेंगे, क्या कुछ चल रहा है आपकी लाइफ में, आप टेंशन में तो नहीं है, आपने खाना खाया कि नहीं, हर वक्त हम पेरेंट्स यही सोचते हैं, ख़ास तौर पर माँ, माँ हमेशा यही सोचती है। इसलिए अपनी माँ की हमेशा कद्र करें दोस्तों, अपने माता पिता का सम्मान करें। सितंबर के महीने के लिए एक स्पेशल बात बता रही हूँ आपको, बहुत ज़्यादा सोचना नहीं है, सिर्फ पॉजिटिव सोचे, अच्छा सोचे तो बहुत ज़्यादा सोचना, लेकिन अगर नेगेटिव विचार आएंगे तो इकट्ठे आएंगे, लेकिन पॉजिटिव विचार मात्र एक आएगा। तो पॉजिटिव सोचे, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं रहेगी, बेचैनी नहीं होगी, डर उत्पन्न नहीं होगा। माँ बाप की सेवा करें, आनंदित रखें सबको, आप भी आनंदमय रहें, अपने जो स्माइलिंग फेस रखें, चाहे कोई कितना ही बड़ा दुश्मन क्यों ना हो, उसके सामने भी स्माइल करते, सब कुछ ठीक हो जाएगा, बिल्कुल माइंड शांत हो जाएगा, आपको बहुत अच्छा फील होगा। सितंबर मंथ में आप ये करके जरूर देखिएगा। और गुस्से पर कंट्रोल रखिएगा दोस्तों, किसी की भी निंदा, आलोचना, बुराई करने से बचिएगा, किसी को भी बहस नहीं करना, ना किसी से लड़ाई झगड़ा करना, सबसे अच्छे से रहना है। तो वीडियो कैसी लगी दोस्तों, पसंद आई हो लाइक करें, कमेंट सेक्शन में जय माता दी लिखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।